श्री गणेशाय नमः। शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकांतं कमलनयनं योगिविद्यानिगम्यं वंदे विष्णु भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। प्रहलाद नारद पराशर पुंडरीक व्यासाम्बरी शुक शौनक भीष्म दालभ्यान रुक्मांगदार्जुन वशिष्ठ विभीषण आदीन पुण्यानिमान परम भागवतान स्मरामि। शुरू करते हैं श्री भक्तमाल का साठवां छप्पे हम लोग पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग श्री कबीरदास जी के बारे में पढ़ेंगे। ये बहुत ही अच्छी वीडियो होगी क्योंकि इसमें हम लोग इसमें कबीरदास जी के बारे में पढ़ेंगे। कबीरदास जी कौन है? अगर कोई सोचे कबीरदास जी थे कौन, किसके अवतार थे, तो कबीरदास जी प्रहलाद जी के अवतार थे। ये भी हम इसमें पढ़ेंगे। शुरू करते हैं। लिखा है, कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम षट दर्शनी, भक्ति विमुख जो धर्म सो अधर्म करी गायो, जोग यज्ञ व्रत दान भजन बिनु तुच्छ दिखायो, हिंदू तुरक प्रमाण रमैनी शब्दी साखी, पक्षपात नहीं बचन सबही के हित की भाखी। आरुण दशा हुए जगत पर मुख देखी नाहिन भनी, कबीर कानी राखी नहीं वर्णाश्रम षट दर्शनी। श्री कबीरदास जी ने भक्तिहीन षट दर्शन एवं वर्णाश्रम धर्म को मान्यता नहीं दी, उनकी मर्यादा नहीं रखी। वह भक्ति से विरुद्ध धर्म को अधर्म ही कहते थे। उन्होंने बिना भजन के योग, यज्ञ, व्रत और दान आदि को व्यर्थ सिद्ध किया। उन्होंने क्या कहा, अगर भजन नहीं करोगे तो योग, यज्ञ, व्रत, दान सब बेकार है। उन्होंने अपने बीजक रमैनी, जिसमें दोहे और चौपाइयाँ हैं, शब्दी बीजक का एक भाग और साखियों में से किसी मत विशेष का पक्षपात ना करके सभी के कल्याण के लिए उपदेश दिया। हिंदू मुसलमान सभी के लिए उनके वाक्य प्रमाण हैं। ज्ञान एवं पराभक्ति की आनंदमयी अवस्था में सर्वदा स्थित रहते थे। श्री कबीरदास जी ने किसी के प्रभाव में आकर मुंह देखी उनके मन की सी झूठी बात नहीं कही। वह जगत के प्रपंचों से सर्वथा दूर रहे। पक्षपात नहीं वचन, पक्षपात नहीं किया, इसके लिए कुछ वचन दिए हुए यहाँ पे। संतो राह दो हम दीठा, हिंदू तुरक हटा नहीं माने स्वाद सभी को मीठा। हिंदू बरत एकादशी राखे दूध सिंघाड़ा सेती, अन्न को त्यागे मन नहीं अटके पारन करे सगोती। रोजा तुर्क नमाज गुजारे विस्मिल बांग पुकारे, उनकी मुकुति कहाँ ते होई सांझे मुर्गी मारे। हिंदू तुरक की एक राह है सतगुरु यहाँ बताई, कहें कबीर सुनो भई संतों राम न कहे खुदाई। और क्या लिखा है, पांडे भली कथा कही जाने, और नहीं परमारथ उपदेशें आपू स्वार्थ लपटाने। ज्यों दीपक घर करे उजारो, निज तन सन, निज तन सम सन ठाने, महिषी शीर श्रवे औरनी को आपु भुसही रुचि माने। श्रोता गोता क्यों ना खाए, आचरज फिरे बुलाने। यह कली छली सबकी मति, नाठी समुझत लाभ ना हाने। हित की कहत लगत अनहित की रज राजस में साने। कहत कबीर बिना रघुवीर ही, यही पीर ही को जाने। अति ही गंभीर मति सरस कबीर, हियो लियो भक्त भाव जाति पाति सब टारिये। श्री कबीरदास जी की बुद्धि अत्यंत गंभीर थी और उनका हृदय प्रेमा भक्ति से सर्वथा परिपूर्ण एवं अति सरस था। उन्होंने भक्ति भाव को अपनाकर जाति पाति में विवाद समझकर उसे बिल्कुल त्याग दिया था। भई नभ बानी देह तिलक रमानी, करो करो गुरु रामानंद गरे माल धारिये। इसी समय एक दिन आकाशवाणी हुई कि अपने शरीर में तिलक रमाओ, आचार्य श्री रामानंद को अपना गुरु बनाओ, गले में तुलसी माला धारण करो। देखे नहीं मुख मेरो, मानिके मलेच्छ मोको, जात नहान गंगा कही मग तन डारिए। ये सुनकर कबीरदास जी ने कहा, मैं उनसे मंत्र दीक्षा कैसे लूँगा? वह मुझे म्लेच्छ मानकर मेरा मुख भी नहीं देखना चाहेंगे। पुनः आकाशवाणी ने कहा, वह गंगा स्नान करने जाते हैं, उस समय मार्ग में अपने को उनके चरणों में डाल देना। नित्य प्रातःकाल ब्रह्म मुहूर्त में ध्यान मग्न प्रेम आवेश से आप गंगा स्नान करने जाते थे। श्री कबीरदास जी गंगा घाट की सीढ़ी पर लेट गए। तो उनको ये लेटने के लिए किसने कहा था? भगवान ने कहा था। आकाशवाणी कौन करता है? ब्रह्मा, विष्णु, महेश में से कोई करते हैं। ठीक है, आगे लिखा है, रजनी के शेष में आवेश सो चलत आप, परे पग राम कहें मंत्र सो विचारिए। यथा समय श्री स्वामी जी पधारे। स्वामी जी कौन? रामानंदाचार्य जी। उनका श्री चरण कबीर जी के सिर पर पड़ गया। सहसा उनके मुख से निकला, राम राम कहो। उनका पैर जो था ना उन पे पड़ गया, वहीं पे लेट गए थे अंधेरे में बिल्कुल। तो उन्होंने जब उनका पैर लगा तो उन्होंने राम राम कहा। श्री कबीरदास जी ने राम नाम को मंत्र दीक्षा के रूप में ग्रहण कर लिया। कबीरदास जी ने कहा कि गुरु जी मुझे मंत्र मिल गया मुझे। इस प्रकार श्री स्वामी जी के शिष्य बनकर घर को चले आए। इसके बारे में और क्या लिखा है? श्री कबीरदास जी श्री प्रहलाद जी के अवतार थे। देखिए यहाँ पे लिखा है, टिप्पणी में लिखा है, आपका प्रभाव अयोनिज पुष्प से विक्रम संवत 1455 ज्येष्ठ पूर्णमासी सोमवार को हुआ। 1455 साल गए चंद्रवार एक ठाठ ठे जेठ सुदी वरसायत को पूरनमासी प्रकट भय। ये किसमें लिखा है? कबीर चरित्र बोध में लिखा है। श्री स्वामी जी रामानंदाचार्य की सेवा में एक ब्राह्मण रहता था। अब इनकी कथा लिखी है कि कबीरदास जी का जन्म हुआ कैसे, ठीक है।
श्री स्वामी रामानंदाचार्य की सेवा में एक ब्राह्मण रहता था। किसी कारण से स्वयं न जाकर कन्या अथवा विधवा को सेवा में भेजा। सेवा के उपरांत श्री स्वामी जी ने भगवत प्रेरणा से पुत्रवती भव का आशीर्वाद दिया। लोक मर्यादा की रक्षा करते हुए उसकी गोदी में प्रसादी पुष्प प्रदान किया, जो तुरंत एक दिव्य शिशु के रूप में हो गया। लोक लज्जावश शिशु को लहरतारा तालाब में कमल पत्रों पर रखकर घर चली गई। दैवयोग से नीरू नीमा नाम के जुलाहा दंपत्ति ने ले जाकर शिशु का पालन पोषण किया। कहीं ऐसा भी वर्णन है कि किसी सिद्ध योगी को मोहित कर प्रतीची नाम की अप्सरा ने शिशु को जन्म दिया। नीरू नीमा ने धाय और गाय के दूध से शिशु का पालन किया। सुचामुची नाम की जड़ी श्री स्वामी जी ने भेजी, जिसे शिशु मुख में डालकर चूसने लगा। आगे चलकर कबीर बूटी के नाम से प्रसिद्ध हुई। सरस कबीर हियो, इसके लिए लिखा है श्री कबीरदास जी निर्गुनिया एवं शुष्क ज्ञानी नहीं, बल्कि सरस हृदय भक्ति रस से युक्त थे। कम ज्ञानी नहीं थे, मतलब वो वो सरस हृदय भक्ति रस से युक्त रहते थे। एक बार श्री हरि राम व्यास जी ने कहा कि श्री कबीरदास जी रसिक नहीं हैं। भक्तापराध से प्रिया प्रियतम श्री व्यास जी के ध्यान में नहीं आए। तब श्री हित हरिवंश महाप्रभु जी ने कहा कि वे रसिक हैं, यमुना तट पर उनका ध्यान करो, प्रकट होने पर उनसे क्षमा मांगो। तब व्यास जी ने श्री कबीरदास जी की स्तुति की। श्री कबीरदास जी श्री यमुना जी से प्रकट होकर दर्शन दिया। और क्या कैसे स्तुति करी, वो है मंत्र दिए हुए हैं। कली में सांचो भक्त कबीर, जब ते हरि चरणन रति, उपजी तब ते बुन्यो ना चीर, दीनो लेहि न जांचे काहू, ऐसो मन को धीर, जोगी जति तपी संन्यासी, इनकी मिटी न पीर। पांच तत्व ते जन्म न पायो, काल न ग्रस्यो शरीर, व्यास भक्त को खेत जुलाहो, हरि करुणा में नीर। श्री कबीरदास जी श्री यमुना जी से प्रकट होकर दर्शन दिया और बोले, जैसे भगवान की इच्छा थी वैसा ही मैंने किया। यह सुनकर श्री व्यास जी की भ्रांति मिट गई। मन ऐसा निर्मल भया जैसे गंगा नीर, पीछे पीछे हरि फिरे कहत कबीर कबीर। श्री कबीरदास जी भगवान से बोले, कबीरा कबीरा क्यों कहें, जा जमुना के तीर, एक गोपी के प्रेम में बही गए कोटि कबीर, अतः सरस कबीर ही हो। उनका हृदय इतना सरस था कि उन्होंने क्या लिखा, एक गोपी के प्रेम में बही गए कोटि कबीर। अगला हम छप ये कवित पढ़ेंगे प्रियादास जी का। कीनी वही बात माला तिलक बनाए गात, मानी उत्पात माता सोर कियो भारी। श्री कबीरदास जी ने वही किया जैसा कि आकाशवाणी ने कहा था, अर्थात अपने शरीर पर रामानंदीय द्वादश तिलक लगाया और गले में तुलसी कंठी पहन ली। अपने लड़के का साधु वेश देखकर एवं उसे रात दिन राम नाम जपते देखकर माता ने इसे बड़ा उत्पात माना और बड़ा हल्ला मचाने लगी कि मेरे लड़के को किसी हिंदू बाबा जी ने किसी ने हिंदू बाबा जी बना दिया।
पहुँची पुकार रामानंद जू के पास आनी कही, को पूछे तुम नाम ले उचारिए। धीरे धीरे ये बात श्री रामानंद जी के पास तक पहुँच गई। फिर किसी ने आकर यह भी बताया कि जब कोई उससे पूछता है कि तुम किसके शिष्य बन गए हो, तब वह आपका ही नाम लेता है। ये सुनकर श्री स्वामी जी ने आज्ञा दी कि उसे पकड़कर मेरे पास ले आओ। ल्यावो जू पुकारी वाको, कब हम शिष्य कियो, ल्याए करी पर्दा में पूछी कही डरियो। आज्ञा अनुसार लोग कबीरदास जी को बुला लाए। पर्दे के पीछे बैठकर स्वामी जी ने पूछा, हमने तुमको कब शिष्य बनाया? तब श्री कबीरदास जी ने गंगा घाट की सब घटना स्मरण कराई और बोले, राम नाम मंत्र यही लिखो, तब तंत्रनी में खोली, पट मिले सांचो मत उर धारिये। श्री राम नाम ही महामंत्र है। ये बात सभी तंत्र शास्त्रों में लिखी है। वही प्रदान कर आपने मुझे शिष्य बनाया। यह सुनकर श्री स्वामी जी अति प्रसन्न हुए और पर्दा खोलकर बाहर आए तथा कबीरदास जी को छाती से लगाकर मिलते हुए बोले, वत्स, तुम्हारा सिद्धांत सत्य है। श्री राम मंत्र की दीक्षा एवं संत सेवा का उपदेश देकर बोले, श्री राम नाम को ही हृदय में धारण करो। बीने तानो बानो हिये, राम मडरानो कहीं कैसे, के बखानो वह रीति कछु न्यारी है। श्री कबीरदास जी जीवन निर्वाह के लिए ताने बाने से कपड़ा बुनते थे, किंतु उनके हृदय में श्री राम जी का नाम रूप मंडराया करता था। वो कपड़े बुनते थे, लेकिन उनके हृदय में राम जी का नाम मंडराया करता था। सदा श्री राम जी हृदय में लीला करते थे, करते रहते थे। उनकी उपासना की रीति बड़ी विचित्र एवं सबसे न्यारी ही थी। उतनो ही करे जामे तन निर्वाह होए, बोए गई। और बात भक्ति लागी प्यारी है। सबका, उसका वर्णन कैसे करूँ? अर्थात वह वाणी से वर्णन का विषय नहीं है, अनुभव की चीज़ है। उन्होंने कहा, कपड़ा उतना ही बुनते थे जितने से परिवार का खर्चा खर्चा चल जाए। क्या लिखा है? उतना ही कपड़ा बुनते थे जितने से परिवार का खर्चा चल जाए। ऐसा क्यों करते थे? इसके लिए एक भागवत का श्लोक है, वो हम आगे पढ़ेंगे। जगत की दूसरी बातों को वह भूल गए। भगवत भक्ति ही उन्हें प्रिय लगी। ठाड़े मंडी मांझ पट, बेचन ले जन को आयो। मोको देह देह मेरी है उधारिये। निरंतर उसी की आराधना में लगे रहते थे। एक बार बाजार में कपड़ा बेचने के लिए आप खड़े थे कि एक साधु आपके पास आकर बोला कि मुझे कपड़ा दीजिए, मेरे पास पहनने के लिए कुछ नहीं है, मेरा शरीर उघारा है। लग्यो then आधो फारी, आधे सोना काम होत, दियो सब लियो जोपे, यह उर धारिये। तब आप उसे आधा थान फाड़ कर देने लगे तो उसने कहा, इस आधे थान से मेरा काम नहीं चलेगा।
तब श्री कबीरदास जी ने कहा, यदि पूरा थान लेने का निश्चय आपने अपने मन में किया है तो लीजिए, यह पूरा थान ही लीजिए। जो यहाँ पे लिखा था ना, उसके लिखा है, जितने से उदर पूर्ति हो जाए, ये भागवत का श्लोक दिया है, जैसे मैंने बताया था। तो भागवत में क्या लिखा है कि जितने से उदर पूर्ति हो जाए, उतने पर ही प्राणियों का अपना अधिकार है। जो इससे अधिक को अपना मानता है, वह चोर है और दंड के योग्य है। ये श्रीमद् भागवत का है। भक्ति लागे प्यारी, इसके लिखा है, मन लागो मेरा यार फकीरी में, जो सुख पावो राम भजन में, सो सुख नाही अमीरी में। भली बुरी सबकी सुनी लीजिए, करी गुजरान गरीबी में। प्रेम नगर में रहनी हमारी, भली बनी आई सबूरी में। हाथ में कुंडी, बगल में सोटा, चारों दिशा जगीरी में। आखिर यह तन खाक मिलेगा, काहे फिरत मगरूरी में। कहत कबीर सुनो भाई साधो, साहब मिले सबूरी में। अगला कवित पढ़ते हैं, तिया सुत मात मग देखें, भूखे आवे कब, दबी रहे हाटनी में, ल्यावे कहाँ धाम को। श्री कबीर दास के घर पर उनकी स्त्री लोई, माता नीमा और पुत्र कमाल और पुत्री कमाली ये सभी रास्ता देख रहे थे। पिता नीरू का स्वर्गवास हो गया था। घर में भोजन का सामग्री अभाव, घर में भोजन सामग्री का अभाव था, अतः सभी भूखे थे। कपड़ा बेचकर मूल धन से सूत और मुनाफे से सामान खरीद कर आता था, उसी से निर्वाह होता था। दूसरे दिन के लिए कुछ बचता ही ना था। श्री कबीरदास जी ने विचारा कि घर में सभी भूखे होंगे, खाली हाथ चलकर क्या करूं। वह बाजार में ही इधर उधर कहीं छिप गए। घर को क्या लेकर आते हैं, पूरा थान का थान तो दान कर चुके थे। संत सेवा अमूल्य है, भगवान घट घट वासी हैं, परम सुजान हैं और करुणा के निधान हैं। सांचो भक्ति भाव जानी निपट सुजान वे तो, कृपा के निधान ग्रह शोच पर्यो शाम को। श्री कबीरदास जी के सच्चे भक्ति भाव को जानकर घर के लोगों को दुखी देकर श्याम सुंदर श्री राम को बड़ी चिंता हुई। भगवान राम जी को चिंता हुई उनका देखकर, क्योंकि वे उन्हीं के शरणागत थे। बालद ले धाये दिन तीन यों बिताए जब, आए डर आए घर डारी दई दई हो आराम को। जब तीन दिन बीत गए और श्री कबीरदास जी घर को नहीं लौटे, तब भगवान केशव बंजारा व्यापारी का रूप धारण कर बैलों के ऊपर बहुत सा आवश्यक सामान लाद कर आए। सब सामान उन्होंने कबीरदास जी के घर में रख दिया और कहा, ये सामान सुविधा के लिए है, इससे आराम से निर्वाह करो।
माता करे सोर को, हाकिम मुरारी बांधे डारो, बिन जाने सुत लेत नहीं दाम को। श्री कबीरदास जी की माता शोर करने लगी कि कोई हकीम, कोई हाकिम इतना सामान देखकर हमें चोर समझेगा और पकड़ कर कैद खाने में डाल देगा, इसे यहाँ से ले जाओ। मेरा लड़का किसी से कुछ भी नहीं लेता है। भूल से बिना जाने सामान को यहाँ डाल रहे हो, ये किसी दूसरे कबीर का होगा। गए जन दोए चार ढूढ़ी कै लिवाए लियाए, आए घर सुनी बात जानी प्रभु पीर को। तीन दिन बीत तीन दिन बाद भी जब श्री कबीरदास जी लौटकर घर नहीं आए, तब दो चार आदमी गए और ढूंढ कर उन्हें लिवा लाए। घर आकर श्री कबीरदास जी ने सब बात सुनी कि एक व्यापारी बहुत सा सामान लाकर डाल गया। उन्होंने जान लिया कि मेरे कष्ट को देखकर स्वयं भगवान को कष्ट हुआ, तभी उन्होंने सामान पहुँचाने का कष्ट किया। रहे सुख पाए कृपा करी रघुराय दई, छिन्न में लुटाए सब बोली भक्त भीर को। विचार कर कि श्री राम रघुवीर ने मुझ पर अत्यंत कृपा की, आप परमानंद में मग्न हो गए। उसी समय भक्तों की भीड़ को बुलाकर श्री कबीरदास जी ने सारा सामान लुटा दिया। उन्होंने क्या क्या लिया नहीं, सामान लुटा दिया। दियो छोड़ी तानो बानो, सुख सर सानो हिये, किए रोष धाय सुनी विप्र तजी धीर को। ताना बाना कपड़ा बुनना सब अपने आपने छोड़ दिया। हृदय में आनंद की बाढ़ आ गई। यह सुनकर ब्राह्मणों का धैर्य टूट छूट गया। वे क्रोधित होकर दौड़ते हुए कबीरदास जी के यहाँ आए और बोले, क्या बोलते हैं ब्राह्मण? ब्राह्मणों को हमेशा धन ही दिखता है और वे धन के भूख भूखे भक्ति के नहीं है। इसमें तो ऐसा ही लिखा है। जो उस समय के ब्राह्मण थे ना, वो ऐसे थे। सभी ब्राह्मण नहीं होते हैं ऐसे। तो इसमें देखते हैं क्या लिखा है। क्यों रे तू जुलाहे धन, पाए ना बुलाए हमें? शूद्रनी को दियो जावो, कहे यो कबीर को। क्या रे जुलाहे, तूने इतना धन पाया और हम लोगों को नहीं बुलाया? शूद्रों को बुलाकर सब धन उन्हें दे दिया। या तो हमें धन दो, नहीं तो यहाँ से बाहर भाग जाओ। क्यों जू उठी जाऊँ कछु चोरी धन ल्याऊं नित, हरि गुण गाऊं को राह में ना मारी है। श्री कबीरदास जी ने कहा, क्यों जी, मैं यहाँ से उठकर दूसरी जगह क्यों जाऊँ? मैं आप लोगों के लिए क्या चोरी करके धन लाऊं? मैंने किसी की चोरी नहीं की, किसी रास्ते रास्तागीर को लूटा भी नहीं है। उन्हीं को ले मान कियो, याही मैं अमान भयो, दयो जो पे जाए हमें तो ही तो जियारी है। मैं तो भगवत गुणानुवाद गाता हूँ और उसी में मग्न रहता हूँ। यह सुनकर ब्राह्मणों ने कहा, तुमने साधुओं को अन्न धन देकर उनका सम्मान किया और हम लोगों को कुछ ना देकर हमारा बड़ा भारी अपमान किया है। अब यदि हम लोगों को तुम अन्न धन दो तभी तुम्हारा जीवन है, अन्यथा अनशन करके मरेंगे, मारेंगे।
आए प्रभु आप द्रव्य, घर में तो नाही मंडी, जाही तुम रहो बैठे, नीठी के छुटायो पेड़ो छिपे व्याधि टारी है। तब कबीरदास जी ने कहा, अब मेरे घर में तो कुछ भी नहीं है, आप लोग घर में घुस कर देख लीजिए, यदि आप नहीं मानते हैं तो यहीं बैठे, मैं मंडी में जाता हूँ, कुछ मिलेगा तो लेकर ला कर दे दूंगा। यह कहकर श्री कबीरदास जी ने बड़ी कठिनाई से अपना पीछा छुड़ाया और मंडी में जाकर छिप गए। इस प्रकार उन्होंने संकट को टाला। आए प्रभु आप द्रव्य ल्याए समाधान कियो, लियो सुख होए भक्त कीर्ति उजारी है। वो तो जाके छिप गए, लेकिन भगवान ने देखा और भगवान हमेशा भक्त की जो है वो लाज रखते हैं, इसलिए इसी समय भगवान श्री कबीरदास जी का रूप धारण करके आए और बहुत सा धन लाए। उन्होंने आदर पूर्वक ब्राह्मणों को धन देकर उनका समाधान किया। वह लोग धन लेकर बड़े सुखी हुए। इस प्रकार भगवान ने अपने भक्त की उज्जवल कीर्ति को संपूर्ण जगत में प्रकाशित किया। भगवान जो होते हैं वो अपने भक्तों को उजागर करते हैं, ठीक है। ब्राह्मण को रूप धरी आए छिपी बैठे जहाँ, काहे को मरत भौन जावो जू कबीर के। ब्राह्मणों को संतुष्ट करके भगवान ने ब्राह्मण का रूप धारण किया और वहां पहुंचे जहां श्री कबीरदास जी छिप कर बैठे थे। भगवान ने श्री कबीरदास जी से कहा, तू यहाँ पर पड़ा हुआ भूखों क्यों मरता है? को जाए द्वार ताही देते हैं अढ़ाई सेर, बेर जीनी लावो चले जावो यू बहीर के। श्री कबीरदास जी के घर पर जा, जो भी कोई वहाँ जाता है ना, उसे वे डेढ़ उसे वे ढाई सेर अन्न देते हैं, इसलिए अब तू देर मत कर, वहीं चला जा, जल्दी से जा। भगवान ने ऐसी वाणी कही। आए घर मांझ देखी निपट मगन भय, नए नए कौतुक ये कैसे रहे धीर के। श्री कबीरदास जी घर को आए और समाचार देखकर सुनकर प्रेमानंद में पूर्ण रूप से मग्न हो गए। भगवान के द्वारा किए गए नए नए कौतुकों से तथा वैभव की वृद्धि से परम अकिंचन भक्त श्री कबीरदास जी का धैर्य कैसे रहे। आए घर मांझ देखी निपट मगन भय, नए नए कौतुक ये कैसे रहे धीरे के। बढ़ती हुई प्रतिष्ठा को घटाने के लिए कबीरदास जी ने भी नए नए कौतुकों की रचना आरंभ करी, प्रारंभ कर दी। एक दिन आपने बोतल में गंगा जल भरकर शराबी एवं वैश्या गामी का स्वांग करने के लिए बारमुखी लई संग मानो वाही रंग रंगे जानो यह बात करी डर अति भीड़ के एक वैश्या को अपने साथ में ले लिया। उस समय ऐसा मालूम होता था कि भजन भाव को छोड़कर यह उसी के रंग में रंग गए, परंतु सच्ची बात तो यह थी कि अपने पास अनेक कामनाओं से आने वाले आने जाने वालों की भीड़ से डर कर इन्होंने यह लीला दिखाई थी। वो वैश्या के साथ केवल क्यों गए थे? केवल लोगों को दिखाने के लिए, जिससे लोग जो उनके पास कामनाएं ले लेके आते थे वो अपना आए।
परंतु सच्ची बात तो ये थी कि आपने अपने पास अनेक कामनाओं से आने जाने वालों की भीड़ से डर कर इन्होंने यह लीला दिखाई थी कि मुझे कुमार्गी समझकर लोग मेरे पास ना आवें, मेरे भजन में बाधा ना हो। संत देखी डरे सुख भयोई असंत, असंतनी के, तब तो विचार मन मांझ और आयो है। श्री कबीरदास जी को एक वैश्या के साथ देखकर संत जन डर गए कि समर्थ श्री कबीरदास जी में दोष बुद्धि ना आ जाए अथवा मन में सोचने लगे कि ऐसे संत यदि माया से मोहित हो सकते हैं तो हम सरीखे साधारण लोग कैसे बचेंगे। और दुष्टों के मन में बड़ा भारी सुख हुआ। वे कहने लगे, हम तो कहते ही थे कि ये ढोंगी है, हमारी बात सच निकली। श्री कबीरदास जी ने जब संत और असंतों के ऐसे भाव जाने, तब उनके मन में कुछ दूसरा विचार आया कि संतों के भय को दूर करना चाहिए। संतों ने सोचा कि जब इतने बड़े संत जो हैं वह भी माया में चले गए तो हम लोगों का क्या होगा। इसलिए उनके भाव को मिटाने के लिए फिर कबीरदास जी ने क्या किया। बैठी नरप सभा जहाँ गए पे न मान कियो, कियो एक चोज उठी जल ढर कायो है। वह वैश्या को साथ लेकर वैश्या को साथ लिए वहां पहुंचे जहां काशी के राजा की सभा लगी हुई थी। राजा ने शिष्य होते हुए भी इनका कुछ भी सम्मान नहीं किया, फिर भी ये वहां बैठे बैठ गए। मानसी भाव से श्री जगन्नाथ भगवान का ध्यान करने लगे और थोड़ी थोड़ी देर बाद इन्होंने एक अद्भुत लीला दिखाई। उठकर वहीं अपने पात्र से जल गिरा दिया। राजा जी ये शोच परियो करियो कहा, कहियो तब जगन्नाथ पंडा पाव जरत बचायो है। ये देखकर राजा के मन में कुछ चिंता हुई और उसने पूछा, आपने ये क्या किया, जल क्यों गिराया? श्री कबीरदास जी ने कहा, श्री जगन्नाथपुरी में श्री जगन्नाथ जी का रसोईया भोग का थाल मंदिर में लिए जा रहा था, उसका पैर जलने ही वाला था, इसलिए आग को बुझाकर मैंने उसकी रक्षा की है। उन्होंने ऐसा कहा। सुनी अचरज भरे नृप ने पठाए नर ल्याए सुधि कही अजु साच ही सुनायो है। ये सुनकर सभी को बड़ा आश्चर्य हुआ। राजा ने इसकी जांच के लिए आदमी भेजे। उन्होंने लौटकर समाचार दिया कि श्री कबीरदास जी की बात सत्य है, बिल्कुल सत्य है। कही राजा रानी सो जो बात वह सांची भई, आँच लागी ही अब कहो कहा कीजिए। लोगों को दिखाने के लिए श्री कबीरदास जी ने उस वैश्या को थोड़े से समय के लिए अपने पास रखा, फिर हटा दिया। ये बात भी राजा ने सुनी और मन में अपना अपराध मानकर राजा ने रानी से कहा, श्री कबीरदास जी की वह बात तो सत्य निकली, राजसभा में कृपा करके पधारे, मैंने उनका अपमान किया, इसलिए मेरे मन में बड़ा भारी दुख है। इस अपराध से बचने के लिए मैं कौन सा उपाय करूं, यह बताओ। चले ही बनत चले शीस तृण बोझ भारी, गरे सो कुल्हारी बांधी तिया संग भीजिए। रानी ने कहा कि उन्हीं की शरण में जाने से काम बनेगा। दीनता की मुद्रा से तब राजा ने घास का एक बड़ा भारी बोझ सिर पर रखा, रख लिया और गले में कुल्हाड़ी बाँध ली। इस प्रकार भाव में भीगा हुआ राजा रानी को साथ में लेकर श्री कबीरदास जी की शरण में चला। राजा रानी ने लोक लज्जा का सर्वथा परित्याग कर दिया। निक से बाजार हुए के डारी दई लोक लाज कियो मैं आकाज छिन छिन तन छीजिए। दोनों बाजार से होकर निकले, हमने बड़ा अनुचित कार्य किया है, ऐसा सोच सोच कर उनके शरीर में क्षण प्रतिक्षण क्षीण हो रहे थे। दूर ते कबीर देखी हुए गए अधीर महा, आयो उठी आगे कहो डारी मत रीजिए। श्री कबीरदास जी ने दूर से ही राजा को आते देखा तो अत्यंत व्याकुल हो गए। वह उठकर राजा के पास गए और उन्होंने घास का बोझ उतरवा दिया, गले से कुल्हाड़ी खुलवा दी। राजा रानी के भाव से श्री कबीरदास जी अत्यंत संतुष्ट हो गए। मैं तुम्हारे ऊपर रुष्ट नहीं हूँ, ऐसा कहते हुए उन्होंने उपदेश देकर उन्हें आनंदित किया। देखी के प्रभाव फिरे फेरी उपजयो अभाव द्विज आयो बादशाह सो सिकंदर सुनावे हैं। इस प्रकार श्री कबीरदास जी की बढ़ती हुई महिमा को देखकर ब्राह्मणों के हृदय में ईर्ष्या पैदा हो गई। उस समय भारत का तत्कालीन बादशाह सिकंदर लोदी काशी आया हुआ था। विमुख समूह संग माता हूँ मिलाए लई, जाए के पुकारे जो दिखायो सब गांव हैं। भक्ति विमुख ब्राह्मणों ने श्री कबीरदास जी की माता को भी अपने पक्ष में कर लिया और इकट्ठे होकर सिकंदर लोदी के दरबार में गए। सबों ने पुकार की कि इस कबीरदास ने सारे गांव को दुखी कर रखा है। ल्यावो रे पुकार, ल्यावो रे पकार, ल्यावो रे पकर वाके, देखो मैं मकर कैसो, अकर मिटाऊं गाड़े जकर तनाव है। मुसलमान होकर हिंदू बाबा जी बन गया, किसी धर्म को ना मानकर ढोंग फैलाता रहता है। बादशाह ने तुरंत आज्ञा दे दी कि उसे अभी पकड़कर मेरे पास ले आओ, मैं उसे देखूंगा कि वह कैसा मक्कार है। मेरा कठोर शासन है, कड़े बंधन से कस कर बंधवा दूंगा और उसकी सारी अकड़, सारा घमंड मिटा दूंगा। आनी ठाड़े किए काजी, कहत सलाम करो, जाने न सलाम जाने, राम गाड़े पाव हैं। बादशाह की आज्ञा पाकर सिपाही लोग श्री कबीरदास जी को ले आए और बादशाह के सामने खड़ा कर दिए। तब किसी राजा, किसी काजी ने श्री कबीरदास जी से कहा, ये बादशाह सलामत हैं, इन्हें सलाम करो। इन्होंने उत्तर दिया कि हम श्री राम के अतिरिक्त दूसरे किसी को सलाम करना जानते ही नहीं हैं। हम केवल ये जानते हैं कि संकट काल में श्री राम के चरण कमल ही सबके लिए दृढ़ आश्रय हैं। हम इस निश्चय पर दृढ़ हैं। काजी कहत सलाम करो, इसके लिए लिखा है, विमुखन मुख निंदा सुनी के सिकंदर ने पकड़ी मंगाए, आप आए तिही ठाम है। कही काजी पाजी सुनो ये महा मिजाजी करो, सिर को झुकाए बादशाह को प्रणाम है। बोले श्री कबीर रस, राम कहें धीर उर, ध्याय रघुबीर जन पीर हारी नाम है। जानो न सलाम कहूँ, सांची में कलाम बात, दूसरी हराम जग, जानो एक राम है। ब्रज में पंडितों के समाज में अनन्यता की बात चल रही थी। एक ब्रजवासी ने कहा कि तुम लोग अनन्य हो, मैं फनन्य हूँ। तुम लोग इष्ट के अलावा किसी देव, देवी देवताओं को नहीं मानते हो, परंतु जानते तो हो। और मैं तो एकमात्र श्री कृष्ण को छोड़कर किसी को जानता ही नहीं। फिर मानना तो बहुत दूर की बात रही। सभी ने कहा कि तू अनन्य से फनन्य ठीक है। आगे पढ़ते हैं। बांधे के जंजीर गंगा नीर मांझ बोरी दिए, जिए तीर ठाड़े कहे जंत्र मंत्र आवही। श्री कबीरदास जी की बातें सुनकर बादशाह ने समझा कि वस्तुतः ये घमंडी है। मार डालने के विचार से उसने इन्हें लोहे की जंजीरों से बंधवाकर गंगा जी की धारा में डुबो दिया। परंतु ये जीवित ही रहे। लोहे की जंजीरें ना जाने कहाँ गई। ये गंगा जी की धारा से निकलकर तट पर खड़े हो गए। तब सभी लोग कहने लगे कि ये कोई यंत्र मंत्र जानता है, इसलिए डूबा नहीं। लकरीन मांझ डारी, अगिनी प्रजारी दई, नई मानो भई दे, कंचन लजा वहीं। पश्चात बादशाह की आज्ञा से बहुत सी लकड़ियाँ, बहुत सी लकड़ियों में इन्हें दबाकर आग लगा दी गई। उस समय नया आश्चर्य हुआ, सभी लकड़ियाँ जलकर भस्म हो गईं और इनका शरीर इस प्रकार चमकने लगा जिसे देखकर तपे हुए सोने की चमक भी लज्जित हो गई। इतना चमकने लगा, सोने से भी ज़्यादा चमकने लगा। लिखा है, विफल उपाय भय तऊ नहीं आए नए, तब मतवारो हाथी आनी के झुका वही। श्री कबीरदास जी को मारने के ये उपाय व्यर्थ हो गए। फिर भी वह लोग इनके सामने नहीं झुके। महिमा देखकर भी उन्होंने विश्वास नहीं हुआ, उन्हें विश्वास नहीं हुआ। तब एक मतवाला हाथी लाकर उसे उनके ऊपर झपटाया गया। आवत न ढिग ओ चिघारी हारी, भाजी जाए आप आगे सिंह रूप बैठे सो भगावही। परंतु लाख प्रयत्न करने पर भी हाथी श्री कबीरदास जी के पास नहीं आया। बड़ी ज़ोर से चिंगाड़ कर वह दूर भाग जाता था। महावत हार गए। इनके समीप में हाथी के न आने का कारण यह था कि स्वयं श्री राम जी सिंह का रूप धारण कर श्री कबीरदास जी के आगे बैठे बैठे थे। वह ही हाथी को भगा देते थे। देखियो बादशाह भाव, कूदी परे गहे पाव, देखी करा मात मात, भय सब लोग हैं। बादशाह सिकंदर लोधी ने श्री कबीरदास जी का ऐसा अद्भुत प्रभाव देखा तो वह सिंहासन से कूद कर इनके चरणों में गिर पड़े। उनके इस चमत्कार को देखकर विमुख विरोधी लोग हार गए। प्रभु पे बचाए लीजिए।
हमें ना गजब कीजिए, दीजिए जो चाहो चा, चाहो गाँव, देश नाना भोग है। बादशाह हाथ जोड़कर प्रार्थना करने लगा, अब आप कृपा करके ईश्वर के कोप से मुझे बचा लीजिए। श्री कबीरदास जी ने कहा, अब अब कभी भी किसी साधु संत के ऊपर ऐसा गजब ना करना। बादशाह ने कहा, प्रभु, गाँव, देश तथा अनेक सुख सुविधा के सभी सामान जो जो आप चाहें वह सब मैं आपको दूँगा। चाहे एक राम जाको जपे आठो याम और दाम सोना काम जामे भरे कोटि रोग है। तब आपने उत्तर दिया। क्या उत्तर दिया उन्होंने? हम तो केवल श्री राम जी को चाहते हैं और उन्हीं को अष्ट प्रहर जपते हैं। अष्ट प्रहर किसको कहते हैं? एक प्रहर तीन घंटे का होता है। तो अष्ट प्रहर क्या उतना हुआ? चौबीस घंटे हुए। तो वो चौबीस घंटे कह रहे हैं कि मैं राम जी को ही जपता हूँ। दूसरे उस धन से हमें कुछ भी प्रयोजन नहीं है जिसमें करोड़ों रोग दोष भरे हैं। दूसरे धन में क्या होते हैं? रोग दोष भरे हैं। उससे हमको कोई प्रयोजन नहीं है। आए घर जीत साधु मिले करी प्रीति जिन्हें, हरि की प्रतीति वही गायब के जोग हैं। इस प्रकार बादशाह से सम्मानित होकर आप अपने घर आए। आपकी विजय हुई अतः अनेक साधु संत बड़े प्रेम से आकर मिले। श्री प्रियादास जी कहते हैं कि श्री कबीरदास जी को ये विश्वास था कि राम गाड़े पाव हैं, इसी से इनकी जीत हुई। जिन्हें इस प्रकार भगवान में विश्वास है, उन्हीं की कीर्ति गान करने योग्य है। देखियो बादशाह भाव, इसके लिए लिखा है, चमत्कार देखकर बादशाह सिकंदर लोदी नतमस्तक हो गया। एक बार बादशाह ने श्री कबीरदास जी से सभी मत एवं मजहबों के सिद्धांत को, सिद्धांतों को लिख कर भेजने का आग्रह किया। श्री कबीरदास जी ने एक हज़ार गाड़ी कागज़ मांग कर सभी पन्नों में भगवान को स्मरण कर श्री राम नाम लिख दिया और बादशाह के पास भिजवा दिया। विशेषता ये थी कि जिस मत मजहब का सिद्धांत ग्रंथ खोजते उसे वही मिल जाता था। राम रसिकावली उसको कहते हैं। जामे भरे कोटि रोग हैं। एक बार श्री कबीरदास जी अपनी माता जी के साथ जंगल में गुजार रहे थे। जो लिखा था ना यहाँ पे कि धन में अनेक रोग हैं, उसके लिए हम पढ़ रहे हैं कथा कि एक बार श्री कबीरदास जी अपनी माता के साथ जंगल में गुजर रहे थे। मुहरों की थैली देखकर माता जी उठाने लगी। श्री कबीरदास जी ने मना किया कि यह दूसरे का धन है जो डाइन के समान खा जाने वाली है। अगर विश्वास नहीं हो तो यहाँ थोड़ी देर बैठकर देख लो। उसी मार्ग से चार सिपाही निकले। श्री कबीरदास जी ने रोका कि उधर मत जाइए, नहीं तो तुम्हें डायन खा जाएगी। बात ना मानकर आगे बढ़े और मुहरों की थैली देखकर बहुत प्रसन्न हुए। चारों सिपाहियों ने विचार किया कि दो व्यक्ति यहाँ पर बैठे हैं और दो व्यक्ति कुछ मुहरें ले जाकर बाजार से भोजन करके ले आओ। बेईमानी आने पर बाजार जाने वालों ने भोजन करके दूसरों के भोजन में विष मिला दिया, ताकि भोजन करते ही वह मर जाएँगे और चार हिस्सा ना होकर दो ही में दो ही हिस्सा होगा, ज़्यादा ज़्यादा मोहरें मिलेंगी। ऐसे ही बेमानी वहाँ बैठे हुए सिपाहियों के मन में हुई, अतः बाजार से आते ही तुरंत मार देने का निश्चय कर लिया। बात यह हुई कि बाजार से आते ही उन दोनों को मार दिया और ये जहर मिला भोजन करके मर गए और धन ज्यों का त्यों ही पड़ा रह गया। इसी से श्री कबीरदास जी कहते हैं कि जा में भरे कोटि रोग हैं। तो इस कथा में अगर मैं कम शब्दों में बताऊं क्या हुआ, जो सिपाही थे, ठीक है, पहले तो धन मिला, माता ने उठाना चाहा, कबीरदास जी ने कहा अभी रुक जाओ, और वो उसको देखने लगे। ठीक है, फिर कुछ सिपाही आए, कबीरदास जी ने कहा कि वहाँ मत जाओ, लेकिन वो वहाँ गए और उन जो मोहरे वाली थैली थी उसको उठाई। ठीक है, चार सिपाही थे, दो जो थे वो भोजन लेने के लिए चले गए। भोजन में उन्होंने विष मिला दिया, सोचा कि हम दोनों ही बांट लेंगे केवल, लेकिन जब वो आए तब उन्होंने जो बाकी दो दो रुके हुए थे ना, उन्होंने उन दोनों को मार दिया और जो भोजन वो लाए थे वो करने लगे, और भोजन में उन्होंने पहले से विष मिला रखा था, तो वह दोनों भी मर गए, तो चारों सिपाही मर गए। तो इसलिए कबीरदास जी कहते हैं जामे भरे कोटि रोग हैं। होए के खिसाने द्विज निज चारी विप्रन के मूड़न मुड़ायो भेष सुंदर बनाए हैं। श्री कबीरदास जी की विजय से वे विरोधी ब्राह्मण लोग अत्यंत लज्जित हुए। साधुओं से शाप दिलाकर इन्हें परास्त करने के विचार से उन्होंने अपने में से चार ब्राह्मणों के मूड़ मुड़वाए, तिलक कंठी आदि से सजाकर उनके सुंदर वैरागी साधुओं से वेश बनाए। दूर दूर गावन में नावनी को पूछी पूछी नाम ले कबीर जू को झूठे न्योती आए हैं। उन चारों को चारों दिशाओं में भेज दिया। वे लोग दूर दूर तक गांवों में साधुओं के स्थानों और नामों को पूछ पूछ कर सब जगह सबको न्योता दे आए। सबसे आग्रह पूर्वक कहे आए कि अमुक दिन श्री कबीरदास जी के यहाँ भंडारा है, वस्त्र और दक्षिणा का भी प्रबंध है, आप पधारें। आए सब साधु सुनी ए तो दूरी गए, किहूँ चहूँ दिसी संतन के फेरी हरि धाये हैं। भंडारा सुनकर अगणित साधु संत श्री कबीरदास जी के यहाँ आए। तब आप घर से अलग कहीं दूर जाकर छिप गए। अपने भक्त की प्रतिष्ठा रखने के लिए भगवान स्वयं श्री कबीरदास जी का रूप धारण करके आ गए, क्योंकि भगवान तो सदा अपने भक्तों की रक्षा के लिए उनके चारों ओर दौड़ते रहते हैं। इन्हीं को रूप धरी न्यारी न्यारी ठौर बैठे एव, मिली गए नीके पौशी के रिझाए हैं।
श्री कबीरदास जी के अनेक रूप धारण करके भगवान अलग अलग अनेक स्थानों पर चारों ओर बैठकर दौड़कर सबका स्वागत और भंडारे का प्रबंध करने लगे। बड़ी बड़ी पंगतें बैठ गईं। जब कबीरदास जी भी आकर इन्हीं में मिल गए, अब कबीरदास जी भी आकर इन्हीं में मिल गए। भगवान ने खिला पिलाकर और दान सम्मान से सभी साधु संतों को तथा श्री कबीरदास जी को भी अच्छी प्रकार से प्रसन्न किया। सब कुछ भगवान करने लगे और पंगतों की और जितनी पंगतें बैठाई वो भी उसमें भी सब कबीरदास जी ने सब कुछ किया और सबको दान भी दिया। आई अप छरा छरीबे के लिए वेश किए ही देखी गाड़े फिरी गई नहीं लागी है। श्री कबीरदास जी को मोहित करने के लिए स्वर्ग लोक से एक अप्सरा सुंदर वेशभूषा बनाकर आई, लेकिन इनके हृदय में दृढ़ भक्ति भाव को देखकर वह वापस चली गई क्योंकि उसकी लाग नहीं लगी। चतुर्भुज रूप प्रभु आने के प्रगट कियो, लियो फल नैननी को बड़ो बड़ भागी है। श्री कबीरदास जी के सम्मुख आकर भगवान ने अपना चतुर्भुज रूप प्रकट कर दिया। उसके दर्शन करके उनके नेत्र सफल हो गए। ऐसे परम सौभाग्यशाली संत श्री कबीरदास जी थे। शीस धरे हाथ तन, साथ मेरे धाम आवो, गावो गुण रहो जोलो, तेरी मति पागी है। भगवान ने अपना कर कमल इनके मस्तक पर रख कर कहा, तुम धन्य हो, तुम्हारी बुद्धि मेरे नाम रूप आदि में पक गई है। अपनी इच्छानु अनुसार जब तक चाहो इस मृत्यु लोक में रहो और मेरे गुणों का गान करो। उसके बाद अपने इस शरीर के सहित मेरे परम धाम वैकुंठ में चले आना। लिखा है इसी शरीर सहित। मगह में जाए भक्ति भाव को दिखाए बहु, फूलनी मंगाए पौड़ी मिलियो हरि रागी है। मगहर में जाकर आपने भगवत भक्ति का प्रताप दिखाया, भक्ति का प्रचार किया। अंत समय में आपने बहुत से पुष्प मंगाए, इन्हें बिछाकर लेट गए और भगवान से जा मिले। ये ऐसे अनुरागी संत थे। इनका जो शरीर था ना, वो नहीं पड़ा हुआ था जब इनकी मृत्यु हुई मतलब ये सह शरीर भगवान के धाम गए। और जब फूलों के सहित लेटे तो केवल वह फूल जो थे वही पड़े हुए मिले बाद में। आई अपछरा फिरी गई। इसके लिखा है, रंभा अप्सरा को मात्रवत मात्रवत पराद्वेषु मानकर एवं भक्ति के प्रताप से वापस कर दिया। यह लिखा है, तुम घर जावो हमारी बहना, यहाँ तिहारो लेना ना देना, राम बिना विष लागे ये बहना, जग मगात पट भूषण सारी उर मोतिन के हार, इंद्रलोक ते मोहन आई मोही करन भरतार। इन बातन को छाणी देहुरी, गुण गोविंद के गाओ, तुलसी माला उर में पहिरो बेगी परम पद पाओ।
इंद्रलोक में टीट परो है हम सब और न कोई, तुम तो हमें डिगावन आई, जाहूं दई की खोई। बहुते तपसी बांधी बिगाई, बहुते तपसी बांधी बिगोए, कच्चे सूत के धागे, जो तुम जतन करो बहुतेरे, जल में आग न लागे। हो तो केवल हरि की शरणे, तुम हो झूठी माया। गुरु परताप साधु की संगति, मैं जो परम पद पाया। नाम कबीरा जाति जुलाहा, घर बन रहो उदासी। जो तुम मान महत करी आई, तो एक माए दूजे मासी। श्री लक्ष्मी जी एवं प्रतीची अप्सरा के नाते मौसी कहा। दृष्टांत, यवन हरिदास जी श्री गौरांग महाप्रभु जी के परिकरों में प्रमुख थे। नित्य तीन लाख भगवान नाम का जाप उच्च स्वर से करते थे। इन्हें विचलित करने के लिए रामचंद्र खा नाम के ईर्ष्यालु व्यक्ति ने एक रूपवती वैश्या को भेजा, लेकिन इन्हें नाम जप से फुर्सत ही नहीं मिली। वैश्या चार दिन तक बराबर आती जाती रही। संत दर्शन एवं नाम महाराज की कृपा से सद्बुद्धि आ गई और वैश्या ने भी हरे राम महामंत्र का उपदेश ग्रहण भजन करने लगी। मेरे धाम आवो, भगवान ने कहा ना। ये सुनकर श्री कबीरदास जी रोने लगे। भगवान के पूछने पर बताया, राम बुलावा भेजिया, दिया कबीरा रोए, जो सुख यह सत्संग में सो वैकुंठ ना होए। जो यहाँ सत्संग में सुख है ना, वो वैकुंठ में भी नहीं है, इसलिए रोने लगे। भगवान ने कहा, अपनी इच्छा अनुसार यहाँ रहकर फिर धाम में आ जाना। तभी भगवान ने कहा कि तुम जब तक यहाँ चाहो यहाँ रहो और फिर मेरे धाम में आ जाना। मगह में जाए, इसके लिए लिखा है, जो कबीरा काशी मरे, राम ही कौन निहोर, अविनाशी की गोद में बिहन सत दास कबीर। काशी में मरने से मुक्ति अवश्य मिलती है, इसलिए श्री कबीरदास जी मगह में गए, क्योंकि मगह में मरने से सदगति नहीं होती है। कारण यह है कि अयोध्या के राजा त्रिशंकु सशरीर स्वर्ग में जाना चाहते थे, अतः यज्ञ के लिए गुरु वशिष्ठ जी ने मना कर दिया। गुरु पुत्रों ने भी मना कर दिया, लेकिन त्रिशंकु नहीं माना। गुरु पुत्रों ने चांडाल होने का श्राप दे दिया। तब विश्वामित्र जी ने श्री वशिष्ठ जी से विरोध होने के कारण त्रिशंकु को सदेह भेजने के लिए यज्ञ कराया। उनको इसी शरीर से स्वर्ग करा, स्वर्ग पहुंचाने के लिए यज्ञ कराया। त्रिशंकु के सशरीर स्वर्ग में जाने पर इंद्र ने धकेल दिया। त्राही त्राही पुकारने पर श्री विश्वामित्र जी ने तप बल से आकाश में ही रोक दिया। सिर नीचे पैर ऊपर होकर त्रिशंकु लटके रहे। इनके लिए दूसरे स्वर्ग की रचना करने लगे। देवताओं की प्रार्थना पर श्री विश्वामित्र जी स्वर्ग की रचना बंद कर दिए।
जहाँ पे त्रिशंकु लटके थे, वहीं पे वो दूसरे स्वर्ग की रचना करने के लिए तप करने लगे। फिर विश्वामित्र जी ने रोका। विश्वामित्र जी ने उस तप को रोका। उन्हीं त्रिशंकु के रथ की छाया जहाँ तक पड़ती है, उस देश का नाम मगह है और लार एवं पसीने से कर्मनाशा नदी हुई। मगह में जाकर सदैव भगवत धाम प्राप्त कर श्री कबीरदास जी ने दिखाया कि यज्ञादि साधन बल से सदैव स्वर्ग जाने की कामना रखने वाला त्रिशंकु आज भी अधर्म में लटका हुआ है और भगवान नाम के प्रभाव से मैं स्वर्ग मैं स्वर्ग की कौन कहे भगवत धाम जा रहा हूँ। ये श्री राम नाम की महिमा है। उन्होंने ये राम नाम की महिमा दिखाई कि स्वर्ग तो वहाँ मरने वाले लोग जाते नहीं, लेकिन मैं तो राम नाम के प्रताप से स्वर्ग क्या, मैं तो भगवान के परम धाम को जा रहा हूँ। आगे लिखा है, फूलनी मंगाए पौड़ी मिलियो हरी। फूल से प्रकट हुए थे, अंत में फूलों में ही विलीन हो गए। महाप्रयाण के बाद हिंदू और मुसलमान दोनों दोनों ही फूलों को बांट कर ले गए और अपने अपने धर्म के अनुसार उनकी प्रतिष्ठा की। पंद्रह सौ उनचास में मगहर कीनो गौन, अनहन सुदी एकादशी मिलियो पौन में पौन, झीनी झीनी बीनी चदरिया। काहे का ताना काहे की भरनी, कौन तार से बीनी चदरिया। इंगला पिंगला ताना भरनी, सुषमन तार से बीनी चदरिया। आठ कमल दल चरखा डोले, पांच तत्व गुण तीनी चदरिया। साई को सियत मास दस, लागे यूं पूरी करी दीनी चदरिया। दास कबीर जतन सो ओढ़ी, ज्यों की त्यों धरी दीनी चदरिया। और विशेष चरित्र कुछ थोड़ा सा दिया हुआ है, वो पढ़ते हैं। तत्कालीन बादशाह सिकंदर लोधी एवं फकीर शेखत की शेखती के व्यंग करने पर नदी में बहते हुए मृतक सुंदर बालक को श्री कबीरदास जी ने जीवित कर दिया। बादशाह ने कहा, कमाल है। श्री कबीरदास जी ने उस बालक का नाम कमाल रखा और अपना पुत्र ही माना, जो आगे चलकर बड़े सिद्ध संत हुए। एक बार श्री कबीरदास जी ने ढीली ढाली लंगोटी लगाने पर कमाल से कहा, लंगोटी कस कर लगा ले। आंतरिक भाव जानकर आजीवन ब्रह्मचर्य का पालन किया। कामिनी की बाधा से दूर हो गए। एक बार गुप्त रूप से ग्वालियर का धनिक सेठ कमाल को भेंट में हीरा दिया, लेकिन इन्हें कुछ पता नहीं था। पगड़ी के पेच में बांध दिया था। श्री कबीरदास जी को जानकारी होने पर, पर बोले, बूढ़ा वंश कबीर का उपजा पूत कमाल, हरि का सुमिरन छाणी के घर ले आया माल। फटकार से कंचन की बाधा से हमेशा के लिए दूर हो गए।
कौड़ी ते हीरा भयो, हीरा ते भयो लाल। आधे भक्त कबीर थे, पूरे भक्त कमाल। एक राजा की कन्या थी, मर जाने पर वह श्री कबीरदास जी के नाम से जीवित हो गई। वह राजा के पास न जाकर श्री कबीरदास जी को ही पिता मानकर रहने लगी। श्री कबीरदास जी ने उसका नाम कमाली रखा। यह भी बहुत सिद्ध थी। एक बार जैसे हम लोग रैदास जी की कथा में पढ़ा था ना, उन्होंने वो चरणामृत पी लिया था, रैदास जी ने कहा था, तो वो यही कमाली की, यही वही कमाली थी। एक बार शास्त्रार्थ के लिए आए हुए श्री गुरु गोरखनाथ जी त्रिशूल की नोक पर बैठे। तब श्री कबीरदास जी कच्चे धागे को आकाश में फेंक कर अधर में स्थित डोरे की नोक में बैठ गए। <laughs> लिखा है अधर मतलब आकाश में स्थित डोर की नोक में बैठ गए। विशेष सिद्धि देखकर शास्त्रा शास्त्रार्थ स्थगित कर दिया। दूसरे दिन सिंह पर बैठकर आए तो ये एक मृग को सिंह बनाकर उस पर चले। श्री गोरखनाथ जी का सिंह डर कर भाग गया। तीसरे दिन सहज भाव से आए और बोले, आज छिपने तथा खोजने का खेल होना चाहिए। श्री गोरखनाथ जी अंतर्धान होकर मेंढक बन गए तो श्री कबीरदास जी ने ढूंढ लिया। तत्पश्चात श्री कबीरदास जी अंतर्धान होकर जल ही बन गए। श्री गोरखनाथ जी खोज नहीं पाए। तब श्री कमाल जी ने बताया, एक बार श्री जगन्नाथपुरी में चमत्कार दिखाया कि एक ही समय में सत्संग एवं श्री जगन्नाथ भगवान को चंबर करते हुए देखा गया। ये ये कथा तो यहीं पे समाप्त होती है गोरखनाथ जी वाली, जिसमें वह गोरखनाथ जी खोज नहीं पाए, तब कमाल जी ने बताया था। आगे इसमें लिखा है, एक बार जगन्नाथपुरी में चमत्कार दिखाया कि एक ही समय में सत्संग और श्री जगन्नाथ भगवान को चंवर करते हुए देखा गया। एक बार श्री कबीरदास जी चना खाते खाते राम राम कह रहे थे। एक सज्जन ने कहा कि झूठे मुँह भगवान का नाम नहीं लेना चाहिए। इन्होंने दो चार बार कुल्ला करके एक कुल्ला सज्जन के ऊपर डाल दिया। सज्जन ने कहा, झूठा पानी मेरे ऊपर क्यों डाल दिया? तब श्री कबीरदास जी ने कहा कि मुंह तो हमेशा झूठा ही रहता है, एकमात्र भगवान के नाम से ही शुद्ध होता है। एक बार बलखबू खार को बलखबू खारा के बादशाह का बेटा मर गया। राजा एवं खुदा के हुक्म से बालक जीवित नहीं हुआ। श्री कबीरदास जी की हुक्म से जीवित हो गया। एक बार संत सेवा के लिए श्री कबीरदास जी एवं कमाल दोनों बाप बेटा चोरी करने गए। चोरी करने के बाद सेंध छिद्र से निकलते समय घर वाले जग गए और कमाल का पैर पकड़ लिया। कमाल का पैर पकड़ लिए। वैष्णव वेश की निंदा ना हो, अतः सिर काट लिए और आकर प्रेम पूर्वक संत सेवा की।
प्रातःकाल उसी मार्ग से संत लोग जा रहे थे तो कबंध धड़ ने हाथ जोड़कर संतों को प्रणाम किया, केवल धड़ ने। श्री कबीरदास जी का पुत्र कमाल है, पता चलने पर संतों ने कमाल को अभिमंत्रित जल को छिड़क कर जीवित कर दिया। एक बार श्री कबीरदास जी योग क्रिया द्वारा अपने शरीर को छोड़कर तीर्थों का दर्शन करने गए थे। उसी समय आपके शरीर में भूत प्रविष्ट होकर शिष्यों को उल्टा सीधा उपदेश दिया। फलस्वरूप आज भी कबीर पंथियों में दो प्रकार के सिद्धांत एवं पंथा अनुयायी पाए जाते हैं। परम धाम जाने के बाद गोस्वामी श्री तुलसीदास जी के मन में श्री कबीरदास जी के दर्शन करने की इच्छा हुई। श्री कमाल जी के बुलाने पर आकाश मार्ग से आकर श्री तुलसीदास जी को दर्शन दिया। दिव्य रूप से महापुरुष लोग हमेशा विराजमान रहते हैं। तो जितने भी महापुरुष हैं वह आज भी, जो जितने भी हम भक्तमाल में पढ़ रहे हैं वह आज भी विराजमान हैं और आज भी वह बुलाने पर आ सकते हैं। कहते हैं कि वृंदावन में भी बहुत से संत आज भी घूमते हैं। आगे लिखा है, श्री कबीरदास जी के उपदेश, घूंघट के पट खोल रे तुम्हें पिया मिलेंगे, घट घट रमता राम रमैया, कटुक बचन मत बोल रे, रंग महल में दीप बरत हैं, आसन से मत डोल रे, कहत कबीर सुनो भाई साधो, अनहद बजत ढोल रे, भजो रे भैया राम गोविंद हरि, जप तप साधन कछु नहीं लागत, खर्चत नहीं गठरी, संतति संपत्ति सुख के कारण जासो भूली परी, राम नाम को सुमिरन कर ले सिर पर मौत खरी, कहत कबीर जा मुख में राम नहीं ता मुख धूरी परी। कबीरदास जी का चरित्र जितना इसमें दिया था उतना समाप्त होता है। अगली वीडियो में हम लोग श्री पीपा जी के बारे में पढ़ेंगे, जिनका बहुत ही अधिक चरित्र इसमें दिया हुआ है, कबीरदास जी से भी अधिक दिया हुआ है और बहुत ही अच्छा चरित्र है इनका भी। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।